हेलो गाइज एंड गुड इविनिंग प्राम क्राची दो सिस्टेम में मौजूद हूँ स्टार स्पोर्ट कम्प्लेक्स में यहां पर कल 25 दिसंबर को होने वाले मेज के हवाले से माई दोस्त कुछ प्रैक्टिस भी कर रहे हैं वह भी की जा रही है तो यहां पर हम आये थे वह प्रैक्टिस और जो तैयारी है उन हवाले से विलोग वगरा बनाने के लिए लेकिन जैसे हम स्टार स्पोर्ट कम्प्लेक् बास्केट बॉल है रणिंग है उन सबके लिए अलग-अलग से एक ग्राउंड बनाएगे हैं और उसके साथ जो यहां पर बैठने की जगह है जो अलग से पूल लगाएगे हैं और यहां पी जो ग्राउंड के हवाले से हैं बड़ाई बैतरी इन था हमने इस हुझा चलो सा मेच के प्रैक्टिस है हमारे कलके मेच के हवाले से वह भी दिखाते हैं यह सामने मेंगेट है वैसे तो इस स्पोर्ट से कंप्लेक्स ग्राउंड है यहां पर तीन से चार ग्राउंड लगते हैं लेकिन मेंगेट है वह यह रहा सामने है और इसके साथ ही हम चलते हैं आगे क कर सकते हैं यह पूरा एरिया है प्रेक्टिस के लिए यह कल की तैयारिया हुई है कल के मेज की तैयारिया हो रही है यह ग्राउंड रहा और यह समान बेनर बगरा जो भी है उनको लगाए जा रहे हैं और कल मेज के अर भी बगरा जब कि तैयारिया है कि यह अपिए जब लोगें जो फापने हैं अदिन पर जोड़ें लेकिन अदिन तैंने चल्ड़ दो फिर जोड़ी जोड़ार को इस जोड़ में दोल्ड शुराइब ऐसे हैं गरेंगे आप मिद्बादर आप शी जोड़ार्यां चाहिए तेटिकना दोल्ड़ार मुल्ट बेना लगाए जा रहे हैं किकल का मेच यहें रिफाजी टिकों के हवाले से मेच हो रहा है यह तो उनकी हवाले से यह हमारे क्लाडी भी है और त्यारियां कर रहे हैं बेना लगा रहे हैं जहां पर तमाशा ही बैठते हैं बड़े बेतरीन और यह ग्राउंड है आसता यह राश्ता है अंदर की तरफ रणी चिली बनाएगी जगह है बहुत ही समूथ जगह है यह रापुद वाल ग्राउंड यहां एक गोल का अरिया है और जिसा साइड भू रहा यह एरिया और यहां से यहां तक क्योंकर लाटी चारों तरफ से बड़ी जद्रीन लाटी भी लगी है और सामने तमाश आई बैठ सकते हैं तो चलते हम करीब से आप लोगों को व्यूस दिखाते हैं यह रहां बास्केरबॉल का ग्राउंड बास्केरबॉल यह पी है और यह पी है दो है यह सड़ भी है और इस सड़ भी है दोने साड़ पर लैटे लगी है वाव वेट्री फिल अगाए जहें और फूल यहाँ है और इस्टार स्पोर्ट्स कंप्लेक्ट कर दो कर दो कर दो